Hello students, welcome back to my channel be learning. तो स्टूडेंट्स, आपका Class 11th का चैप्टर चल रहा था एंजाइम, ठीक है। Class 11th Biology का में चैप्टर चल रहा था एंजाइम। आपका लास्ट वीडियो में मैं एंजाइम की क्रियाविधि करा रही थी आपको, मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम। तो उसमें दो परिकल्पनाएँ थी। फर्स्ट थी ताला चाबी परिकल्पना, जो मैं आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा या फिर आप ये वीडियो मेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप Playlist चेक कर सकते हैं और सब वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दो पर एंजाइम की क्रियाविधि आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आता है कि एंजाइम की क्रियाविधि को समझाइए। तो एंजाइम की क्रियाविधि की जो डेफिनेशन थी और जो एंजाइम की डेफिनेशन थी और ताला चाबी परिकल्पना, ये मैं आपको करा चुकी हूँ। आप Playlist चेक कर लीजिए, आपको मिल जाएगी वीडियो। दो परिकल्पनाएं हैं, एक ताला चाबी परिकल्पना, दूसरी है प्रेरित आसंजन सिद्धांत, induced fit hypothesis, और ताला चाबी को बोलते हैं लॉक की हाइपोथेसिस। ओके, तो मैं लॉक की आपको कंप्लीट करा चुकी हूँ। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे सेकंड परिकल्पना induced fit hypothesis और प्रेरित आसंजन सिद्धांत। तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन में आता है कि एंजाइम की क्रियाविधि बताइए। तो अगर ये आपका छः नंबर में आ रहा है या पाँच नंबर में आ रहा है तो आपको दोनों परिकल्पनाएं, पहले ये बताना है कि एंजाइम की क्रियाविधि की इंट्रोडक्शन देना है, then आपको ये दोनों परिकल्पनाएं लिखनी है विद डायग्राम। ओके, एक परिकल्पना मैं करा चुकी हूँ, आज हम सेकंड कवर करेंगे। अगर ये आपका क्वेश्चन लॉन्ग में नहीं आता है बाई चांस, तो आपको अलग से तीन नंबर में पूछ लेते हैं कि ताला चाबी परिकल्पना का संक्षेप में वर्णन कीजिए या फिर प्रेरित आसंजन सिद्धांत या परिकल्पना का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो आपको ये दोनों हाइपोथेसिस अच्छे से याद करनी है। तो आज की हाइपोथेसिस है हमारी induced fit hypothesis, इंग्लिश में induced fit hypothesis और हिंदी में प्रेरित आसंजन सिद्धांत। और ये वीडियो आ, सिर्फ 11th के लिए नहीं है, अगर आप ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट कोई देख रहा है ये वीडियो तो ग्रेजुएशन में भी आपके टॉपिक है एंजाइम की क्रियाविधि जूलॉजी के पेपर थर्ड में। ओके, तो उसमें भी क्वेश्चन है, एंजाइम का एक चैप्टर है, तो अगर आप ग्रेजुएशन वाला कोई स्टूडेंट देख रहा है ये वीडियो तो वो भी यही थ्योरी लिख के आ सकता है। और Class 11th के लिए है वैसे ये वीडियो जो मैं बना रही हूँ, induced fit hypothesis. तो इस परिकल्पना, हाइपोथेसिस को हिंदी में बोलते हैं परिकल्पना और इंग्लिश में बोलते हैं हाइपोथेसिस, को 1916 में कॉशलैंड ने दिया था। मतलब जो हमारी प्रेरित आसंजन सिद्धांत था वो किसने दिया था? 1916 में कॉशलैंड ने दिया था। इस हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग या फिर इस परिकल्पना के अनुसार किसी भी एंजाइम में पहले से ही एक्टिव साइट या फिर क्रियात्मक समूह प्रेजेंट नहीं होते।
अब एक्टिव साइट क्या होते हैं, अगर आपको नहीं, मतलब मैंने इससे पहले जो लॉक की परिकल्पना पढ़ाई थी उसमें मैंने आपको समझाया था एक्टिव साइट कि एंजाइम पर कुछ साइट्स, कुछ समूह प्रेजेंट होते हैं जो क्या करते हैं, सबस्ट्रेट पदार्थ को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो वो होता है एक्टिव साइट। एक्टिव साइट अगर आपको अच्छे से समझना है तो आप ताला चाबी परिकल्पना देखना, तो आपको फिर ये वाली और अच्छे से समझ आएगी, क्योंकि जो इसमें टर्म्स यूज़ हो रही हैं वो मैं पहले ही आपको समझा चुकी हूँ ताला चाबी परिकल्पना में। पहले से ही एक्टिव साइट प्रेजेंट नहीं होती। मतलब इस लाइन का मतलब ये है कि कॉशलैंड ने ये बताया कि जो कोई भी एंजाइम है उसमें पहले से ही क्या है, एक्टिव साइट प्रेजेंट नहीं होती है, बल्कि सबस्ट्रेट की शेप के अकॉर्डिंग कॉमा एंजाइम अपने एक्टिव साइट की फॉर्मेशन करता है। मतलब ये है कि जो एंजाइम है उसमें पहले से ही कोई भी एक्टिव साइट प्रेजेंट नहीं है, वो सबस्ट्रेट को देखता है। सबस्ट्रेट का मतलब पदार्थ को, पदार्थ की शेप के अकॉर्डिंग अपनी एक्टिव साइट को वो फॉर्मेशन करता है, साइट की फॉर्मेशन करता है, और तभी एंजाइम सबस्ट्रेट से ऐड होकर E S complex, E S complex, E से एंजाइम, एस से substrate complex, enzyme substrate complex बनाता है। इस हाइपोथेसिस सबस्ट्रेट की शेप से इंड्यूस होकर एंजाइम अपनी एक्टिव साइट बनाता है। मतलब इस हाइपोथेसिस से, इस हाइपोथेसिस कॉमा सबस्ट्रेट की शेप से इंड्यूस होकर, मतलब जो पदार्थ की शेप है उससे इंड्यूस्ड होकर जो एंजाइम है वो अपनी एक्टिव साइट बनाता है। जैसे हमने ऊपर लाइन में पढ़ा कि एंजाइम में पहले से कोई भी क्रियात्मक समूह या फिर एक्टिव साइट प्रेजेंट नहीं है, वो क्या कर रहा है, सबस्ट्रेट को पहले देख रहा है, सबस्ट्रेट की शेप के अकॉर्डिंग एंजाइम अपने एक्टिव साइट की फॉर्मेशन कर रहा है। तो इसी लाइन का मतलब भी यही है कि इस हाइपोथेसिस में सबस्ट्रेट मतलब पदार्थ की शेप से इंड्यूस होकर एंजाइम अपनी एक्टिव साइट बनाता है, इसलिए इस हाइपोथेसिस को induced fit hypothesis कहते हैं। आपको डायग्राम से थ्योरी और अच्छे से समझ आएगी। जैसे ही सबस्ट्रेट था, सबस्ट्रेट और एंजाइम को आपको डिफरेंस दिखाने के लिए मैंने सबस्ट्रेट में रेड कलर से लाइनिंग कर दी है। आप कलरफुल पेन से डायग्राम बनाएंगे तो दोनों जो लाइंस है वो डिफरेंट कलर से बना देंगे सबस्ट्रेट, और जो एंजाइम है वो डिफरेंट कलर से। बट आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो आप एंजाइम सबस्ट्रेट का, अ, कॉम्बिनेशन लेंगे कलर का, सेम आपको एरो के बाद भी रखना है। ये नहीं कि आपने यहाँ पे रेड ले लिया, यहाँ पे ग्रीन और यहाँ पे येलो, नो, आपको गलत हो जाएगा। अगर आपने यहाँ रेड ग्रीन लिया है तो आपको एरो के बाद भी रेड ग्रीन का ही कॉम्बिनेशन रखना है। ये नहीं कि यहाँ पे रेड कर दिया, अ, मतलब सबस्ट्रेट एंजाइम अलग कलर के ले लिए लिख दिया और एंजाइम कॉम्प्लेक्स अलग, सेम रखने हैं। चाहे आप ब्लू, ब्लैक और ब्लू पेन का यूज़ कर सकते हो, या फिर अगर आप कलरफुल पेन का यूज़ करते हैं बायोलॉजी के डायग्राम में, थ्योरी में ब्लैक एंड ब्लू और डायग्राम में कलरफुल पेन। तो सबस्ट्रेट को डिफरेंस दिखाने के लिए मैंने रेड कलर से लाइनिंग की है इसमें, प्लस एंजाइम, तो एरो के बाद एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, इस ए एस का मतलब है एंजाइम, एंजाइम सबस्ट्रेट।
एंजाइम को हिंदी में भी एंजाइम लिखते हैं और सबस्ट्रेट को मैंने बता दिया है आपको पदार्थ। तो अब आप इस डायग्राम में ये देखो, पहले सबस्ट्रेट को बिल्कुल हाइड कर दो, सिर्फ एंजाइम को देखो। तो एंजाइम ने क्या किया, जब सबस्ट्रेट को देखा तो एंजाइम ने सबस्ट्रेट की शेप के अकॉर्डिंग अपनी एक्टिव साइट की फॉर्मेशन करी। जब हमारा एरो के बाद एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना तो आप देख रहे हो कि एंजाइम ने अपनी शेप इस टाइप से कर ली कि जो सबस्ट्रेट है वो इसमें एकदम फिट हो गया है। तो एंजाइम ने क्या किया, सबस्ट्रेट को देखा और सबस्ट्रेट को देख के अपनी जो एक्टिव साइट की फॉर्मेशन करी वो इस टाइप से की कि जो सबस्ट्रेट है वो एंजाइम में बिल्कुल फिट हो गया। आप देख सकते हो सबस्ट्रेट की शेप ऐसी थी, एंजाइम हमारा इस शेप का था, लेकिन जो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना उसमें एंजाइम के अंदर सबस्ट्रेट बिल्कुल अच्छे से फिट हो गया। तो एंजाइम ने क्या किया, जो सबस्ट्रेट था उसके अकॉर्डिंग ही अपनी एक्टिव साइट या फिर क्रियात्मक समूह की फॉर्मेशन करी। इसलिए हम इस हाइपोथेसिस को induced fit hypothesis बोलते हैं, हिंदी में प्रेरित आसंजन सिद्धांत। तो ये होती है आपकी induced fit hypothesis या फिर प्रेरित आसंजन सिद्धांत। ये Class 11th के लिए थी वीडियो। और अगर आप बाई चांस ग्रेजुएशन का कोई स्टूडेंट देख रहा है और उसको भी मतलब, अ, हाइपोथेसिस लिखनी है, exam में भी आती है ये induced fit hypothesis, तो भी आप ये सेम थ्योरी लिख के आ सकते हो ग्रेजुएशन वाला स्टूडेंट अगर कोई ये वीडियो देख रहा है। वैसे ही Class 11th के लिए है। मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देती हूँ कि जो ये वाली हाइपोथेसिस थी वो कॉशलैंड ने दी थी। और कॉशलैंड ने क्या बताया था कि कोई भी एंजाइम है उस पर पहले से ही क्या है एक्टिव साइट प्रेजेंट नहीं होती, ठीक है। तो वो क्या कर, एंजाइम क्या करता है, पहले सबस्ट्रेट मतलब पदार्थ को देखता है कि पदार्थ की शेप कैसी है, उसके अकॉर्डिंग ही वो अपनी एक्टिव साइट को फॉर्मेशन करता है और तब एंजाइम सबस्ट्रेट जुड़कर बनाते हैं एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स। ओके, तो ये आपकी दोनों परिकल्पनाएं, लॉन्ग क्वेश्चन एक कंप्लीट हो गया है आपका Enzymes Chapter का Class 11th का। फर्स्ट वाली हाइपोथेसिस और सेकंड हाइपोथेसिस कंप्लीट हो गई है। इस चैप्टर में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लॉन्ग में यही आता है। अब जो शॉर्ट नोट बचे हैं वो हम नेक्स्ट वीडियोस में कंप्लीट करेंगे। ओके, तो स्टूडेंट्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.